अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के वीडियो में depalpur Okara और M-3 motorway को लिंक करने वाली जो एक्सप्रेस वे है, dual carriageway रोड, उसकी अपडेट शेयर करने जा रहा हूँ। उसका रिसेंटली रिवाइज्ड PC-1 जो है वो अप्रूव हुआ है। NHA के executive board की मीटिंग हुई थी अभी 29 मार्च को। मैं आपको मिनट्स ऑफ मीटिंग भी शेयर करता हूँ इस वीडियो में। तो उसमें जो है इसकी अप्रूवल दी गई है। 28 बिलियन रुपीस का ये प्रोजेक्ट है। इसकी CDWP और एकनिक से अप्रूवल के लिए इसको भेज दिया गया है। इसकी जैसी अप्रूवल होगी अगले बजट में इसका बजट रखा जाएगा, कंस्ट्रक्शन का टेंडर अवार्ड होगा और फिर काम शुरू होगा। ये मिनट्स ऑफ मीटिंग भी आपके सामने है। मैं इस वीडियो में आपके सामने इसकी कंप्लीट डिटेल लाने वाला हूँ। मैं इसका design टेंडर जो है उसकी डिटेल्स भी बताऊंगा, design जो प्रिपेयर हुआ है वो भी बताऊंगा, इसकी अलाइनमेंट बताऊंगा। ये सारी चीज़ें डिटेल में आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है आपसे कि चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें, वीडियो पसंद आई तो लाइक किया करें, शेयर किया करें इस कंटेंट को, ताकि इन्फॉर्मेटिव कंटेंट सब तक पहुँचे। अभी सबसे पहले मैं आपको इसकी थोड़ी सी ब्रीफ दे देता हूँ प्रोजेक्ट की। ये तकरीबन जुलाई 2022 में इसका design का जो टेंडर था उसके लिए बिड्स मांगी गई थी। और आप देख लें जैसा कि आपके सामने है, ये NHA के ही जो आप कह लें कि ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो उसके उसमें आपको सारा एक्सप्लेन किया गया। और अगस्त 2022 में इसका टेंडर ओपन हुआ था। आसिफ अली एसोसिएट्स जो हैं ये तीसरे नंबर पे आ रहे थे बिड कंपटीशन में। आप देख लें आपके सामने ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में शेयर कर रहा हूँ। ये तीसरे नंबर पे आ रहे थे। इसमें नेस्पाक ने भी पार्टिसिपेट किया था, लेकिन जो डिफरेंट वजूहात को देखते हुए NHA ने, जो NHA client था बेसिकली, इन्होंने आसिफ अली एसोसिएट्स को इसका टेंडर अवार्ड किया था। इसके अलावा जो इसका design and feasibility पे जो काम है वो तकरीबन आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि तकरीबन ये दो मार्च 2023 में टेंडर अवार्ड हुआ था आसिफ अली एसोसिएट्स को। और इसकी जो आप कह लें design है उस पर काम मार्च 2023 में जब स्टार्ट हुआ तो अब तकरीबन एक दो महीने पहले जाके रिपोर्ट सबमिट हुई है NHA को, और उसकी बेस पे NHA ने दोबारा जो है अभी आपको मैंने स्टार्ट में वीडियो के बताया था कि बोर्ड मीटिंग बुलाई थी, executive board meeting बुलाई थी, जिसमें डिफरेंट मेंबर्स होते हैं, प्लानिंग कमीशन के भी होते हैं और डिफरेंट और लोग होते हैं। ये design का जो डॉक्यूमेंट है वो भी मैं आपके सामने रख रहा हूँ, वो भी आप साथ साथ देखें। और फिर NHA का executive board जो है उन्होंने design को देखते हुए इसकी अप्रूवल दी थी। अभी रिसेंटली जो मीटिंग हुई है मार्च 29 को, जो मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में बताई, तो अब जाके यानी design को देखते हुए इसका रिवाइज्ड PC-1 बनाया गया और उसकी बेस पे इसकी अप्रूवल दी गई है। और अब इसका टेंडर जो कंस्ट्रक्शन वर्क का टेंडर है वो अवार्ड होगा। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें। बेसिकली मैं आपको एक चीज़ ये भी क्लियर करना चाह रहा था कि बहुत सारे लोग जैसे ही कोई ख़बर आती है ना कि ये प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है तो लोग पूछना शुरू कर देते हैं यार ग्राउंड वर्क कब शुरू होगा, मशीनरी कब आएगी मौके पे। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि 2022 में इसके design का टेंडर जो है वो मांगा जा रहा था और अब जाके 2024 आ गया।
अब कहीं जाके इसका PC-1 तैयार हुआ है। तो ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि अच्छा खासा ये हेक्टिक काम होता है, ये इतना आसान नहीं होता कि एक बहुत बड़ा रोड प्रोजेक्ट हो तो उसमें जैसे ही अप्रूवल हो प्रोजेक्ट की तो उसके ऊपर काम शुरू हो जाए ग्राउंड वर्क। 2022 से काम शुरू हुआ है डिज़ाइन का और अब कहीं जाके आप देखें कि उसका PC-1 तैयार हुआ है और अब उसकी अप्रूवल दी गई है और उसको इंशाल्लाह आप देखेंगे अगले बजट में उसके लिए बजट रखा जाएगा और इस पर ग्राउंड वर्क जो है वो आपको होता नज़र आएगा। ये मैं बता रहा हूँ आपको, ये depalpur okara और जो M-3 motorway का जो समंदरी इंटरचेंज है वहाँ तक ये रोड बनाई जा रही है, ठीक है। और इसका मैं भी आपको मैप पे भी ले जाके भी थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ कि रूट क्या बन रहा है इसका। और ये अशद ज़रूरत थी इस एरिया को, ये जो N5 का एरिया है नेशनल हाईवे का, जिसमें okara, साहिवाल, पाकपतन ये डिफरेंट सिटीज़ आ रहे हैं ना, तो यहाँ पे अशद ज़रूरत है एक motorway को लिंक देने की, क्योंकि ऑलरेडी कोई लिंक ऐसा अवेलेबल नहीं है। वैसे तो बहुत सारे लिंक्स हैं छोटे छोटे, कोई dual carriageway expressway type का कोई लिंक अवेलेबल नहीं था। ये पहला लिंक बनने जा रहा है। इसके अलावा और भी हैं एक्सप्रेस वेज जो मैंने आपको पहले बताए थे वीडियोज़ में, वो भी अवेलेबल हैं, सॉरी हो अवेलेबल हो जाएंगे, उस पर भी काम हो रहा है। पांच बड़े एक्सप्रेस वेज़ हैं, तीन मोटरवेज़ हैं, वो मैं इंशाल्लाह जैसे जैसे मेच्योर होंगी अपडेट्स वो मैं आपको बताता जाऊंगा। लेकिन अभी के लिए ख़बर ये है कि depalpur okara और M3 motorway का समुद्री interchange basically M3 motorway को लिंक देने के लिए एक्सप्रेस वे बनाया जा रहा है इन एरियाज़ को जो यहाँ पे मौजूद है, साहिवाल है, okara है, पाकपतन है, डिफरेंट है ना, इनको एक्सेस देने के लिए motorway की ये एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। इसकी वर्किंग 2022 से स्टार्ट हुई हुई है, अब जाके इसका PC-1 तैयार हुआ है और अब कहीं जाके इसकी कंस्ट्रक्शन वर्क का टेंडर होगा। तो ये चीज़ें थी जो डिटेल में बताना मकसद थी। अब आपको मैं इसका मैप जो है वो गूगल मैप पे एक्सप्लेन कर दूंगा कि क्या ज़रूरत थी इसकी, ताकि आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि इस प्रोजेक्ट की इंपॉर्टेंस क्या है। तो टाइम ज़ाया किए बगैर मैप की स्क्रीन पे चलते हैं। जी व्यूअर्स, मैं आपको गूगल मैप पे थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट की ये जो एक्सप्रेस वे बन रही है dual carriageway, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। ये depalpur आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, ये डिफरेंट सिटीज़ हैं इसके पास, आप वो भी देख लीजिएगा कि यहाँ पे यानी कि depalpur के साथ साथ कौन कौन से बड़े सिटीज़ हैं वो भी आप देख लें कि okara है, साहिवाल है, इसके अलावा आरिफ वाला है, पाकपतन है, ये इसके अलावा हवेली लखा है। ये सारे जो सिटीज़ हैं बिल्कुल बॉर्डर के साथ साथ ही हैं, जो इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है उसके साथ साथ काफ़ी बड़े बड़े सिटीज़ हैं जो जिनको आप ये कह लें कि कोई बड़ी motorway का लिंक ऐसे जो अच्छा लिंक है जिसको एक्सप्रेस वे कहेंगे आप, कि dual carriageway रोड हो या कोई motorway हो या कोई ऐसी लिंक रोड हो जो कि जिस पे ट्रैवलिंग अच्छी हो, आसान हो, ऐसा कोई लिंक अवेलेबल नहीं था। वैसे तो अभी रिसेंटली साहिवाल से जो साहिवाल से, ये साहिवाल नज़र आ रहा है आपको, साहिवाल से समंदरी इंटरचेंज तक एक रोड रिसेंटली कंप्लीट हुई है, लेकिन वो dual carriageway नहीं है। अभी उसकी आप कह लें कि कारपेटिंग वगैरह जो है, rehabilitation जो है रोड्स की, जो एक चल रहा है प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ Punjab का, उसके तहत साहिवाल से समुंदरी इंटरचेंज जो इसका है M three motorway का, यहाँ तक एक रोड बनी ज़रूर है, लेकिन क्या मकसद है कि वो सिंगल रोड है, उसमें कोई डुअल कैरेज वे नहीं है, कोई एक्सप्रेस वे नहीं है, स्पीड वगैरह भी उसमें लिमिटेड ही आप रख सकते हैं। तो आ, उस वजह से मतलब एक ऐसी रोड की ज़रूरत है थी बहुत अरसे से जो कि dual carriageway हो और आसानी से लिंक अवेलेबल हो, ट्रैवलिंग में आसानी हो, जल्दी पहुंचा जा सके और विदाउट एनी एक्सीडेंट का कोई एहतमाल ना हो। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी थी। तो अभी depalpur वाली जो मैं बताया 2022 से वर्किंग स्टार्ट है, 28 बिलियन रुपीज़ में ये प्रोजेक्ट होगी, ठीक है, प्रोजेक्ट होगा। और नेक्स्ट ईयर का जो बजट है अभी जो जून में पेश होगा ना, बजट अप्रूव होगा, जुलाई से जो इम्प्लीमेंट होगा ना बजट, उसमें इसका बजट रखा जाएगा, इसका टेंडर अवार्ड होगा और आप देखेंगे काम शुरू होगा। Depalpur जैसा नज़र आ रहा है, ये depalpur से एग्जिस्टिंग रोड okara वाली, और फिर आगे यहाँ से ऑनवर्ड्स एक रोड जाएगी जो कि समुंदरी इंटरचेंज जो इसका बनता है motorway M three का, सॉरी ये समुंदरी इंटरचेंज, ये वाला, ये समुंदरी इंटरचेंज है ना, यहाँ पे ये इधर तक जो है ना वो लिंक कर जाएगी आके, ठीक है। ये आपको मैंने दिखा दिया, M three motorway तक जाएगी। उससे क्या बेनिफिट होगा कि यहाँ पे गिरदोनवा के जितने एरियाज़ हैं जिनको कोई motorway का लिंक अवेलेबल नहीं है वो भी फंक्शनल हो जाएगा। वैसे तो अभी एक और वर्किंग हो रही है रोड प्रोजेक्ट की, जिसका मैं बताता रहता हूँ आपको, उसका भी इंशाल्लाह मैं एक दो दिन में अपडेट लाने वाला हूँ। उसकी भी हवाले से एक बड़ी अपडेट है, वो ये है कि okara वगैरह जो हैं ये साहिवाल तक, साहिवाल से आगे कसूवाल एक सिटी है, वहाँ तक जो है ना ये कसूवाल, यहाँ तक जो है एक motorway अप्रूव हुई हुई है, उस पर भी डिज़ाइन वर्क चल रहा है और इंशाल्लाह उसका भी अब जो नेक्स्ट बजट आएगा उसमें बजट रखा जा रहा है और वो motorway जो है वो भी लाहौर के साथ लिंक हो जाएगी, तो लाहौर के साथ आसान एक्सेस मिल जाएगी इन सिटीज़ को जो यहाँ पे अवेलेबल हैं, बहावल नगर है, पाकपतन है, साहिवाल, okara, ठीक है। तो एक अच्छी आसान एक्सेस जो है वो एक और आने वाली है, लेकिन उसमें भी टाइम लगेगा क्योंकि वो motorway है। अभी जो एक्सप्रेस वे है dual carriageway, वो depalpur, okara और समुंदरी को लिंक करने जा रही है और इससे इस इस एरियाज़ के लोग हैं उनको एक तो M three motorway की आसान एक्सेस मिलेगी, फैसलाबाद की आसान एक्सेस मिलेगी, फैसलाबाद के गिरदोनवा में जो एरियाज़ हैं, इवन के एम फैसलाबाद से आप ये M four motorway के थ्रू आप M two motorway को भी लिंक कर जाएंगे, यानी इस्लामाबाद की आसान एक्सेस हो जाएगी। और बहुत सारे बेनिफिट्स होने जा रहे हैं जो मैं आ, कुछ मैंने कवर कर लिए हैं, कुछ जो हैं वो वक्त के साथ साथ आपको पता चलेंगे। तो ये था आ, इस प्रोजेक्ट की अपडेट, इस प्रोजेक्ट के हवाले से इंपॉर्टेंस। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई है। इंशाल्लाह कल परसों ये सीरीज़ एक है तीन चार वीडियोस की, इसमें मैं आपको बड़ी बड़ी जो एक्सप्रेस वेज मोटरवेज हैं उनकी अपडेट देने जा रहा हूँ, तो वो ज़रूर देखिएगा। चैनल इसीलिए कहता हूँ कि सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी इस तरह की अपडेट वीडियोस अपलोड हों आप तक सबसे पहले पहुँचें। अपनी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।